रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के परमाणु अलर्ट से पूरी दुनिया में खलबली मच गई है। एक सवाल सीधे बार बार हो रहा है कि पुतिन ने अपने परमाणु दस्ते को आदेश दे दिया है तैयार रहने का, अलर्ट रहने का, छुट्टियां रद्द कर दी गई हैं। तो क्या ऐसे में पुतिन परमाणु हमले के मूड में है? ये एक बड़ा सवाल यहां पर बन जाता है। फिलहाल रूस और यूक्रेन को लेकर जो स्थिति बनी हुई है और यूक्रेन में जिस तरह के हालात हैं और जो तमाम भारतीय वहां पर फंसे हुए हैं, उस पर बात करने के लिए और स्थिति पर बातचीत करने के लिए, चर्चा करने के लिए हमारे साथ हमारे खास मेहमान जुड़ चुके हैं। हमारे साथ जुड़ रहे हैं विदेश राज्य मंत्री जनरल वीके सिंह जी। सिंह साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका उत्तर प्रदेश उत्तराखंड में। जनरल साहब, आ, सीधा सवाल आपसे करूंगी, इस वक्त जो हालात हैं रूस और यूक्रेन के बीच में बेहद तनावपूर्ण हालात बने हुए हैं। यूक्रेन में कई ऐसे भारतीय हैं जो फंसे हुए हैं, हालांकि तमाम भारतीय वापस आए भी हैं, लेकिन अभी भी वहां हजारों की संख्या में भारतीय फंसे हुए हैं। तो ऐसे में सरकार का क्या एक्शन प्लान है?
देखिए, ऐसा है कि एक्शन प्लान तो तभी बनता है जब आप ग्राउंड के ऊपर जाते हो। फिलहाल हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने एक बहुत सोची समझी तजवीज़ बनाकर ये किया है कि हम अलग अलग जगह पर जाएं ताकि उनके बीच के अंदर तालमेल पैदा करें, वहाँ अपने लोगों को निकालने के प्रयास के अंदर और गति दें और जो भी कोई दिक्कत आ रही है उसको दूर करने की चेष्टा करें। तो एक बहुत बड़ी तजवीज़ है प्रधानमंत्री जी की और हम सब लोग वहाँ पर जा रहे हैं और उनके अनुसार हम सब लोग चीज़ों को ठीक करेंगे।
लेकिन इस वक्त जिस तरीके के हालात हैं जनरल साहब, ऐसे में तमाम देश सोच विचार कर रहे हैं क्योंकि कोई भी आगे नहीं आया है मदद के लिए। तो आपको क्या लगता है इन हालातों में सबसे ज्यादा दबाव किस देश पर है?
देखिए, ऐसा है कि अलग अलग देश की अलग अलग जिम्मेवारी है, हर एक जगह पर कोई ना कोई दबाव रहेगा। आपको शायद लग रहा है कि पोलैंड पे ज़्यादा है, लेकिन मेरे ख्याल से हर एक जगह पर दबाव आएगा क्योंकि बहुत सारे हमारे भारतीय वहाँ पर हैं और इसलिए हम लोग ग्राउंड पर जाकर ही ये कह सकते हैं कि कहाँ पर ज़्यादा वो रहेगा।
अच्छा, यूक्रेन में जो भारतीय फंसे हुए हैं, जो छात्र फंसे हुए हैं, उन्हें वहां से निकालने के लिए सरकार की ओर से किस तरह की तैयारियां की गई हैं, क्या रणनीति अख्तियार की जा रही है, किस तरह की कोशिशें हैं जो की जा रही हैं?
देखिए, भारत भारत सरकार की तरफ से भरसक प्रयत्न करा जा रहा है सब तरीके से, सब लेवल्स के ऊपर, ताकि हम अपने लोगों को सुरक्षित निकाल सकें। साथ साथ मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा कि हमें जो उनके अभिभावक यहाँ पर भारत में हैं, थोड़ा धैर्य रखें।
थोड़ा शांति रखें, क्योंकि भारत सरकार पूरे तरीके से अपने काम के अंदर लगी हुई है। इस समय छोटी चीजों को लेकर उनको ऊपर उठाने से कोई फायदा नहीं है, क्योंकि ना आपको पता वहां पर क्या सच है। जब तक हम ग्राउंड पे नहीं जाएंगे हमें नहीं पता क्या हो रहा है वहां पर। इसलिए हम ग्राउंड पे जा रहे हैं और कल तक ज्यादातर लोग पहुंच जाएंगे। उसके बाद हम चीजों को वो देख सकते हैं, क्या उनके अंदर समस्या आ रही है, उनको दूर कर सकते हैं और हमारी कोशिश है कि सबको सुरक्षित वापस लाया जाए।
जनरल साहब, आप बेहद वरिष्ठ हैं, आपने विदेशों में कई रेस्क्यू ऑपरेशन किए हैं। इस बार जिस तरह की स्थिति है इसे आप कितनी बड़ी चुनौती मानते हैं?
देखिए, कोशिश यही है, जितने भी जिंदगी के अंदर अनुभव होते हैं वो जब कोई चुनौती आती है, समस्या आती है, तब उसको दूर करने की कोशिश करते हैं।